एक कुंडली सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक AstroSage बृहत कुंडली आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
हर हर महादेव। आपने क्लिक किया है AstroSage, the number one in astrology. वैभव देने वाले, लग्जरी देने वाले शुक्र का हो रहा है गोचर। शुक्र mesh से निकलकर चले जाएंगे वृषभ राशि में, और वृषभ राशि है इनकी अपनी राशि। अपनी राशि में पहुंचकर ये क्या करेंगे, किस तरीके के सुख और सुविधाएं आपको देने वाले हैं, ये मैं आपको बताऊंगी। पहले बता देती हूं कि इस ग्रह का गोचर हो कब रहा है। शुक्र 28 मार्च 2020, दिन होगा शनिवार का और वक्त होगा दोपहर के तीन बजकर छत्तीस मिनट, जब अपनी स्वराशि वृषभ में प्रवेश कर जाएंगे। शुक्र कलयुग में हर तरह की सुख सुविधा देते हैं, जैसा कि मैंने शुरू में ही आपको बताया कि सुख सुविधा देने वाले ग्रह हैं, ये मालिक हैं सुख सुविधा देने के। पर क्या आपको मालूम है कि ये लग्जरी परोसने वाला प्लैनेट अगर अशुभ स्थिति में रहे तो क्या होगा? शुभ शुक्र यदि प्रेम है तो अशुभ शुक्र वासना है। सोचिए जरा, ऑब्सेशन के मालिक राहु के साथ अगर अशुभ शुक्र, यही वासना वाला, युति बना ले तो परिणाम कैसे होंगे, कितने भयंकर परिणाम निकलेंगे, अंदाजा भी नहीं लगा सकते आप। शुक्र की महिमा तो आप जानते हैं, शुक्र के अशुभ परिणाम भी समझते ही होंगे, इसीलिए ये दोनों टॉपिक मैं नहीं छेड़ती आज। आपको बताती हूं कि शुक्र के रत्न हीरा, ये दरअसल है क्या बला, और हीरा क्या वाकई बला साबित हो सकता है? इससे पहले मैं एक वैधानिक चेतावनी आपको दे देती हूं कि हीरा जो आज, हीरे का जो पहलू आज आप जानेंगे, हो सकता है उसके बाद आप हीरा पसंद करना बंद कर दें। उसकी वजह यह है कि हीरा अगर आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने की ताकत रखता है तो बर्बाद भी कर सकता है। इसीलिए हीरा पहनने से पहले ज्योतिषीय सलाह लेना, एस्ट्रोलॉजिकल एडवाइस, कंसल्टेशन बहुत ही ज्यादा जरूरी है। शुक्र का रत्न होता है हीरा, और ज्योतिष में मान्यता है कि हीरे के शुभ फल से आपको सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य वगैरह चीजें मिल जाती हैं। पर हीरा पहनना हर किसी के लिए शुभ नहीं होता। क्या शुक्र हर किसी के लिए शुभ होता है? हर किसी की कुंडली में तो शुभ नहीं होता ना। अब किसी किसी की कुंडली में शुक्र जो है वो अकारक ग्रह माना जाता है, जिसे आम भाषा में मारक ग्रह भी बोलते हैं, तो अकारक भाव का मालिक भी होता है, तो उस स्थिति में कैसे शुभ फल दे पाएगा? या शुक्र अगर पीड़ित है तो कैसे फल दे पाएगा? तो ऐसी स्थिति में शुभ शुक्र जो है वो शुभ नहीं, अशुभ फल देने लगता है। और हीरा शुक्र का रत्न होता है, तो अगर शुक्र पीड़ित है और आप सीधा रत्न पहन लेते हैं तो ये उसके प्रभाव में और वृद्धि कर देगा। वो प्रभाव आपके लिए नकारात्मक अगर आ रहे हो तो ये वृद्धि नकारात्मक प्रभाव में हो जाएगी।
तो आप इन चीजों को समझ लीजिए ताकि आप बेवकूफ बनने से बच सकें। कुछ बातें जो आपको जानना बेहद जरूरी है वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए, हीरा केवल खूबसूरती नहीं बढ़ाता, ये आपकी जिंदगी खतरे में डाल सकता है। हीरा आपकी राशि के विपरीत हो तो आपकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इसके लाभ के लिए आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है, जैसे कि आप बिना ज्योतिषीय सलाह के सिर्फ फैशन के लिए, दिखावे के लिए हीरा मत पहनिएगा। अगर आप डायबिटिक हैं या आपको ब्लड से जुड़ी कोई प्रॉब्लम है तो भी आपको हीरा नहीं पहनना है। अगर आपकी उम्र 21 साल हो चुकी है और 50 साल से कम की है तो आप हीरा पहन सकते हैं, लेकिन कुंडली दिखवा लीजिएगा उसके बाद। हीरा पहनने से शादीशुदा जिंदगी में समस्याएं बढ़ सकती हैं, वो भी अचानक, और ये रिपीट होती रहती हैं। हीरा जितना ज्यादा सफेद हो उतना अच्छा होता है। दाग वाला या टूटा हीरा, हीरा क्या कोई भी रत्न हो तो ये नहीं पहनना चाहिए, नहीं तो अपयश या दुर्घटना होती है और होती ही रहती है। हीरा जब अगर आप पहन रहे हैं तो आपको मूंगा नहीं पहनना है या गोमेद नहीं पहनना है। गोमेद ये राहु के लिए पहना जाता है और मूंगा मंगल के लिए पहना जाता है, तो इन दो रत्नों को आपको नहीं पहनना अगर आपकी कुंडली हीरा पहनना प्रेस्क्राइब कर रही है। ऐसा करने से अगर आपने मूंगा पहना या आपने गोमेद पहना हीरा के साथ, तो इसका सीधा प्रभाव, प्रभाव नहीं दुष्प्रभाव आपके चरित्र पर पड़ता है। हीरा किन के लिए शुभ है और किन के लिए अशुभ है, ये आपको कुंडली से ही पता चल पाएगा। मैं बार-बार यही कह रही हूँ। हालांकि हीरा देता तो सुख, समृद्धि और वैभव ही है जब ये पॉजिटिवली दे रहा हो, जब इसके शुभ परिणाम बढ़ाने हो तब। लेकिन ये हर राशि के लिए शुभ नहीं है, तो किन राशि के लिए शुभ नहीं है और किन राशियों के लिए अशुभ है, किन राशियों को शुभता देता है, ये मैं बता देती हूँ। देखिए, mesh, सिंह, वृश्चिक, धनु और मीन लग्न, मैं राशि नहीं कह रही, लग्न। mesh, सिंह, वृश्चिक, धनु और मीन लग्न में हीरा पहनना शुभ नहीं होता। अगर आपके, आपकी कुंडली, जन्म कुंडली जो है इन लग्नों की बन रही है तो आपको हीरा नहीं पहनना है। वृष, mithun, कन्या, tula, मकर और कुंभ, अगर आप इन लग्न के हैं, फिर मैं राशि नहीं कह रही, लग्न कह रही, फिर आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे कि चंद्र राशि है या लग्न राशि है, तो मैं आपको बता रही हूँ कि इन लग्नों के बारे में बता रही हूँ। vrishabh, mithun, कन्या, tula, मकर और कुंभ लग्न के जातक हीरा पहन सकते हैं, इनके लिए ये शुभ होता है। अगर आप कर्क लग्न के हैं तो आप विशेष दशाओं में हीरा पहन सकते हैं। जो लोग आध्यात्म में उन्नति चाहते हैं उन्हें हीरा कभी नहीं पहनना है। ग्लैमर, फिल्म या मीडिया इंडस्ट्री में हैं आप तो आपके लिए हीरा लाभकारी हो सकता है, लेकिन जिन लग्नों के बारे में मैंने मना किया है उन लग्नों को कुंडली दिखा लेनी ही है, उसके बाद ही सोचिएगा हीरा पहनने को। हालांकि ना पहनिए तो ज्यादा बेहतर होगा, फिर भी जिन्हें मना किया गया है उनको कुंडली तो दिखवा ही लेनी है अगर आप मीडिया वगैरह इंडस्ट्री से हैं, फिल्म मेकिंग वगैरह में हैं तो। अपनी राशि से ही आप तय कर लीजिए कि क्या आपके लिए हीरा वाकई है सदा के लिए।
खैर, हीरा से वापस लौटते हैं शुक्र के राशि परिवर्तन पर। 28 मार्च से किन के जीवन में क्या बदलाव लाने वाले हैं शुक्रदेव, तो सुनिए। तो शुरुआत mesh राशि से करते हैं। शुक्र महाराज आपकी राशि के दूसरे भाव में गोचर करेंगे। ये आपके दूसरे भाव के साथ साथ सातवें भाव के स्वामी होते हैं और शुक्र के इस गोचर से आपकी वाणी में आकर्षण बढ़ जाएगा। आप अपनी प्यारी प्यारी और आकर्षक बातों से अपने आसपास के सभी लोगों को लुभा लेंगे, जिससे कि आपका जो फ्रेंड सर्कल है ये और एनहांस होगा, सोशल स्टेटस भी आपका एनहांस होगा। आपको अच्छे और टेस्टी फूड मिलेंगे खाने को, तरह तरह के व्यंजन आप एंजॉय करेंगे और इस समय में आप अच्छे वस्त्र खरीदेंगे, ज्वेलरी भी खरीद सकते हैं, साथ ही साथ कोई नई गैजेट भी खरीदने की संभावना यहाँ पर दिख रही है। आपकी आमदनी में भी बढ़ोतरी होगी और आपको अच्छा खासा धन लाभ होगा। इससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। व्यापार के माध्यम से भी आपको अच्छा लाभ होगा और आपका व्यापार मजबूती से आगे बढ़ेगा। अगर आप मैरिड हैं तो आपके जीवन साथी से भी आपको अच्छे सुख और लाभ की प्राप्ति होगी, यानी कि ये गोचर हर तरह से देखिए तो आपके लिए लाभ के मार्ग खोल देगा। दूसरी तरफ इस गोचर के प्रभाव से आपके भोग विलास में वृद्धि होगी। इस पर आपको नियंत्रण रखना है, नहीं तो ये किसी तरीके की शारीरिक समस्या को जन्म दे सकता है। ये गोचर समाज में आपको मान सम्मान दिलाएगा और इस मान सम्मान को एंजॉय जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी राशि वाले थोड़ा सोसाइटी से कम घुलते मिलते हैं, तो ये वक्त आप एंजॉय कीजिएगा। उपाय मैं आपको बता देती हूँ, जिनका शुक्र पीड़ित है या इस शुक्र के गोचर के दौरान ये शुक्र से बेहतरीन परिणाम चाहते हैं तो आपको क्या करना है, शुक्रवार के दिन शिवलिंग पर चावल अक्षत अर्पित कीजिएगा, बिना टूटे हुए जो चावल होते हैं अरवा चावल, ये अर्पित कीजिएगा तो आपको लाभ मिलेगा। अगली राशि वृषभ राशि। आपकी राशि के लिए शुक्र का ये गोचर बहुत महत्वपूर्ण है। वजह क्या है? वजह आपकी राशि में गोचर हो रहा है और आपकी राशि के स्वामी भी शुक्र बनते हैं, आपके छठे भाव के स्वामी भी शुक्र होते हैं, इसीलिए गोचर के प्रभाव से आपके स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। खान पान पर विशेष ध्यान रखिएगा, बैलेंस डाइट लेने की कोशिश कीजिएगा, इससे आपकी बीमारियां टल जाएंगी। आपकी पर्सनैलिटी में अट्रैक्शन बढ़ेगा। यूं भी आप वृषभ राशि के हैं तो आपकी पर्सनैलिटी लाजवाब होगी ही होगी। आप किसी भी तरह की सुंदरता के प्रति आकर्षित होंगे, ये आपका बेसिक नेचर भी है। आपकी जो मैरिड लाइफ है इस दौरान शुक्र आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स देने वाले हैं। आपके रिश्ते में जो दरार पड़ी थी वो अब खत्म हो जाएगी। रिश्ते में अंतरंग पलों में बढ़ोतरी होगी। आप रूमानी पल बिताएंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ और नजदीकियां बढ़ने वाली हैं। व्यापार के मामले में की गई आपकी कोशिशें सफल रहेंगी और इस समय आपको अपने बिजनेस से संबंधित कुछ अच्छे परिणाम भी मिल जाएंगे। गोचर का ये काल आपको एक खास बात ध्यान में रखने योग्य होगा, वो ये कि महिलाओं का सम्मान जरूर कीजिएगा।
उनके खिलाफ कड़वी बातें मत कीजिएगा, नहीं तो आपको किसी भी लेवल का नुकसान हो सकता है। किसी भी लेवल का मतलब आपके मान सम्मान में भी हानि हो सकती है, आर्थिक नुकसान भी हो सकता है, किसी भी लेवल का नुकसान हो सकता है। तो महिलाओं का सम्मान कीजिएगा, वाणी के स्तर से तो कम से कम जरूर कीजिए इस गोचर के दौरान। मैरिड लोगों के लिए एक और चेतावनी है, अलर्ट हो जाइए। देखिए, इस दौरान आपका मन भटक सकता है। पुराने रिश्ते में जो दरार थी वो तो ठीक हो ही जाएगी, लेकिन इसके अलावा आपका मन भटक सकता है। अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखिएगा। इस दौरान आपका मन वाद विवाद में बहुत लगने वाला है, हालांकि आपको इससे बचना चाहिए क्योंकि आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है। इसके अलावा आपको विरोधियों से भी थोड़ा सावधान रहना है क्योंकि वो आपकी इमेज को हार्म करने की कोशिश कर सकते हैं। इसके लिए उपाय के तौर पर क्या करना चाहिए, तो आपको बढ़िया क्वालिटी का ओपल धारण करना चाहिए। ओपल आपको AstroSage Shop में मिल जाएगी। और चूंकि आप वृषभ राशि के हैं और अगर आपका लग्न भी वृषभ है, और जो मैंने पांच छह राशियां बताई थी जिनके लग्न में अगर ये राशियां हैं तो आपको हीरा नहीं धारण करना। अगर आप उस लग्न से परे हैं तो आप हीरा पहन सकते हैं ओपल के अलावा। तो mithun राशि वाले आपके लिए क्या लेकर आया है ये गोचर काल, तो शुक्रदेव का ये गोचर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और वजह क्या है कि बारहवें भाव में आपके शुक्र प्रवेश करेंगे। आपके लिए शुक्र पंचम भाव के साथ साथ बारहवें भाव के स्वामी होते हैं और इस भाव में गोचर के कारण आपके खर्चों में अचानक से वृद्धि हो जाएगी और इस वजह से आप पर आर्थिक बोझ बढ़ने वाला है। लेकिन क्या है कि शुक्र का ये गोचर आपकी आमदनी में भी इजाफा कर रहा है, तो आपके जो बढ़े हुए खर्चे हैं वो बैलेंस्ड रहेंगे, आप आसानी से उठा पाएंगे इन खर्चों को। आप नैसर्गिक रूप से सुख भोगने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। हाँ, आपके अंतरंग संबंधों में इस दौरान बढ़ोतरी हो सकती है। अगर आप स्टूडेंट हैं और विदेश जाने का सोच रहे हैं तो आपका ये सपना अब साकार हो सकता है। विदेश से किसी बढ़िया कॉलेज या किसी यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने का आपको अवसर मिल सकता है और इस वजह से आपकी खुशी चरम पर रहेगी। अपने विरोधियों से इस समय में आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना चाहिए क्योंकि ये भी मतलब जैसे वृषभ राशि वालों के लिए मैंने बताया, तो आपके लिए भी ये आपकी इमेज को हार्म करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर आप को इंटरेस्ट है कुछ कला वगैरह के क्षेत्र में तो आप सात समंदर पार की यात्रा भी इस सिलसिले में कर सकते हैं। कोई कॉन्सर्ट वगैरह में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं या आप देखने ही चले जाएं, कुछ ऐसा हो सकता है। इसके अलावा इस समय में आपको अच्छी और मीठी नींद आएगी। आप जी भरकर नींद लेंगे। एक जो बेचैनी वाली चीज चल रही थी आपके जहन में, वो वाली चीज से आपको राहत और निजात मिलेगी। आप शारीरिक रूप से थोड़ा आराम पाएंगे, लेकिन ज्यादा भोग विलास की आदत आपके शरीर को हानि पहुंचा सकती है, तो विशेष रूप से इस पर नियंत्रण रखिएगा। आपकी संतान इस समय आपसे कुछ खर्चे करवा सकती है, लेकिन कीजिएगा, क्योंकि मैंने बताया आपकी आमदनी बढ़िया रहेगी तो आपके को खर्चों का बोझ पड़ेगा नहीं। कुछ बड़ा खर्च करना चाहते हैं तो जरूर कीजिएगा अपनी संतान के लिए। उपाय क्या करना है आपको, तो आप हर दिन गौ माता को गौ ग्रास दीजिए, इससे आपको अप्रत्याशित लाभ होगा।
अगली राशि है कर्क राशि। तो कर्क राशि वाले आपको क्या करना है, शुक्र का ये गोचर आपकी राशि से हो रहा है एकादश भाव में, यानी कि शुक्र चतुर्थ और एकादश भाव के स्वामी होते हैं आपके लग्न में। तो उस तरीके से अपनी राशि में एकादश भाव में शुक्र की उपस्थिति आपको क्या बनाएगी, धनवान, लक्ष्मी की प्राप्ति कराएगी, यानी कि आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, मजबूत होगी, आमदनी में बढ़ोतरी हो सकती है, आपके अच्छे लोगों से संपर्क जुड़ेंगे, समाज के बढ़िया लोगों से आपका तालमेल भी बैठेगा और जीवन में सफलता के मार्ग भी खुलेंगे। व्यापार के सिलसिले में आपको नतीजे अच्छे मिलेंगे, आपका बिजनेस एक्सपांड होगा। प्रॉपर्टी के मामले में भी आपको लाभ हो सकता है, किसी प्रॉपर्टी से रेंटल इनकम भी आपकी हो सकती है। इसके अलावा आपके ऑफिस में आपके बॉस और आपके जो सीनियर्स हैं उनसे आपके संबंध और ज्यादा मजबूत होंगे और जिसकी बदौलत आप बेहतर तरीके से काम कर पाएंगे। लव लाइफ के लिए भी आपका, आपके लिए गोचर का वक्त अच्छा बीतने वाला है। इस दौरान आप अपने लव मेट के साथ काफी अच्छा समय बिताएंगे, आपके बीच अंडरस्टैंडिंग और ज्यादा बेहतर बनेगी। वृषभ राशि में ये शुक्र का जो गोचर हो रहा है ये आपकी इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए ही हो रहा है। आप कर्क राशि वालों के लिए जो लंबी, लंबे समय से जो अटकी अटकी सी इच्छाएं थी आपकी, वो अब पूरी होंगी, जिससे आपको खुशी मिलेगी। और इतना ही नहीं, अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और आपकी जो एजुकेशनल लेवल है, जो समझ है, वो बढ़िया होने वाली है। अगर आप मैरिड हैं तो इस दौरान आपकी संतान प्रोग्रेस करेगी और इससे आप खुश रहेंगे। उपाय क्या करना है आपको, तो शुक्रवार के दिन आपको श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। तो अगली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के लोगों के लिए शुक्र का ये गोचर दशम भाव में हो रहा है और शुक्र आपके लिए तीसरे और दशम भाव के स्वामी हैं। दशम भाव में शुक्र का ये गोचर आपके काम में तरक्की लेकर आएगा, क्योंकि यहाँ शुक्र स्वराशि के हो जाएंगे। आपके काम बनेंगे, जो बिगड़ रहे थे वो काम बनने लगेंगे, आपको सम्मान मिलेगा। खूब मन लगाकर मेहनत कीजिएगा, लेकिन शुक्र की प्रवृत्ति के अनुसार आपको किसी भी तरह की गॉसिप या बहसबाजी से बचना चाहिए, क्योंकि ऐसे मामलों में आपकी संलिप्तता आपके विरुद्ध जा सकती है। आपके वरिष्ठ अधिकारी आपसे इस वजह से नाराज हो सकते हैं। इस गोचर से आपको पारिवारिक जीवन में खुशियां मिलने वाली हैं। परिवार में कोई नया वाहन आप खरीद सकते हैं, कोई प्रॉपर्टी भी आप खरीद सकते हैं। आपस में लोगों का सामंजस्य जो है वो बढ़िया रहने वाला है। आपके काम में आपके भाई बहन भी सहयोग करेंगे, हाथ बटाएंगे और आपके फादर से आपको बहुत सहयोग मिलने वाला, सपोर्ट करेंगे वो आपको। इसलिए करियर में आप अचानक से छलांग भी महसूस करेंगे और उन्नति के शिखर पर अपने आप को महसूस कर सकते हैं। आपकी माताजी को इस वजह से सुकून मिलेगा। परिवार में कोई नई सुख सुविधा का साधन आ सकता है, कुछ फंक्शन भी हो सकता है, कुछ बढ़िया काम भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर ये गोचर आपके लिए बढ़िया रहेगा। शुक्र की अनुकूलता फिर भी अगर आपको चाहिए तो उपाय के तौर पर आपको क्या करना चाहिए, माता महालक्ष्मी की उपासना कीजिए, खासतौर से शुक्रवार के शुक्रवार।
अगली राशि है कन्या राशि। आपके लिए शुक्रदेव आपके नवम भाव के स्वामी होते हैं और दूसरे भाव के स्वामी भी होते हैं और इस गोचर काल में ही आपके नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे और आपके भाग्य का स्थान भी यही होता है। इसलिए शुक्रदेव की कृपा से इस गोचर काल में आपको आपके भाग्य का पूरा साथ मिलने वाला है। इस वजह से आपके सारे रुके हुए काम बन जाएंगे। धन प्राप्ति की राह खुलने वाली है। जहीं, जहां कहीं आपका धन अटका हुआ था अब वापस मिलने लगेगा। आपकी सामाजिक स्थिति भी अब बेहतर बनने वाली है। इस गोचर काल में किसी खूबसूरत या दर्शनीय स्थल पर आप जा सकते हैं। गोचर का ये काल आपके लिए इतना बढ़िया है कि आप चाहे तो अपने परिवार के साथ घूमने जा सकते हैं और अगर आप प्रेमी हैं तो अपनी प्रेमिका के साथ भी घूमने जा सकते हैं। इससे आपको आनंद की अनुभूति होगी। गोचर के इस प्रभाव से आपकी नौकरी में ट्रांसफर के योग बन रहे हैं जो आपके हित में होगा और आपको अच्छा लाभ मिलेगा। अगर लगे कि नहीं ट्रांसफर नहीं होना चाहिए तो ऐसा मत सोचिएगा दिमाग में, क्योंकि ये ट्रांसफर आपको बेनिफिट्स देने वाला है। अगर आप बिजनेस करते हैं तो इस लिहाज से ये गोचर आपके लिए बढ़िया है। मेहनत मांग रहा है ये गोचर, मेहनत कीजिएगा, सफलता मिलने वाली है आपको। धन में भी वृद्धि होगी, आप बढ़िया कमाएंगे, प्रॉफिट होगा और आप इस वजह से धनवान बन जाएंगे। गोचर काल में आपके छोटे भाई बहनों को भी अच्छा लाभ मिलने वाला है और उनके कार्य क्षेत्र में उन्नति दिख रही है। किसी छोटे भाई बहन अगर शादी के योग्य हों तो विवाह की शहनाइयां बज सकती हैं। आपके दोस्तों की संख्या में भी इजाफा हो सकता है। इस यात्रा के दौरान कुछ नए लोगों से आपकी जान पहचान भी हो सकती है। उपाय के तौर पर आपको क्या करना चाहिए, तो आपके लिए बेहतर होगा कि छह मुखी रुद्राक्ष पहन लीजिए, इससे आपको बहुत फायदा होगा। अगली राशि है tula राशि। आपकी राशि के स्वामी होते हैं शुक्रदेव और गोचर काल में आपके अष्टम भाव में यानी कि स्वराशि में वृषभ में ये प्रवेश कर रहे हैं। अष्टम भाव का स्वामी अष्टम भाव में जाने से इस भाव के विशिष्ट गुण आप प्रदर्शित हो करवाते रहेंगे और इसकी वजह से आपको अचानक से अच्छे परिणाम मिलेंगे। अप्रत्याशित रूप से धन लाभ हो सकता है आपको और इस गोचर काल में आपके सुख भोगने की प्रवृत्ति बढ़ेगी। खूब मन लगाकर मेहनत कीजिएगा तो अपनी श्रेष्ठता भी आप साबित कर पाइएगा। सेहत को लेकर थोड़ी सी चिंता यहाँ पर आपको करनी चाहिए क्योंकि मुझे भी हो रही है। खान पान पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इस गोचर काल में आपको थोड़ा सेहत को लेकर अलर्ट रहना होगा। बाकी सारी चीजें अच्छी है, जैसे कि आपकी मैरिड लाइफ अच्छी है, ससुराल पक्ष से आपको कुछ ससुराल पक्ष में कोई फंक्शन वगैरह हो सकता है, वहां आपको जाना पड़ जाए। आपके संबंध से और मजबूत होंगे ससुराल की तरफ से। रिश्तों में खुशियां आपको महसूस होंगी। कुछ अनचाही यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं, लेकिन ये यात्राएं कर लीजिएगा क्योंकि ये फायदेमंद होंगी। तो कुल मिलाकर अगर आप मार्क्स देखिए तो 10 में आपको 8 मार्क्स तो मिल ही जाएंगे इस गोचर के। अनियमित खान पान की वजह से हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, तो जैसे मैंने बताया कि ससुराल के पक्ष में फंक्शन है तो वहां पर खान पान पर ध्यान दीजिएगा। करियर के लिहाज से भी आपके लिए गोचर अच्छा ही रहने वाला है और आपको अपने आप को सिद्ध करने का, साबित करने का मौका मिलेगा। उपाय क्या करना चाहेंगे आप, मैं बता दूं। देखिए, शुक्र ग्रह के मंत्र का जाप कीजिए, ओम शुं शुक्राय नमः। इस मंत्र का आपको नियमित जाप करना चाहिए, आपको इससे हमेशा फायदा मिलेगा।
अगली राशि वृश्चिक। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए गोचर क्या लेकर आया है तो आपके सप्तम भाव का स्वामी होता है शुक्र, और ये अपने भाव में वापस लौटेगा। बारहवें भाव का भी स्वामी है, इस वजह से आपके दाम्पत्य जीवन में सुखों की बरसात आप महसूस करेंगे। रिश्ते में अगर कोई तनाव चल रहा था तो उससे आपको निजात मिलेगी। आप दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ने वाली हैं, प्रेम की वृद्धि होगी और इस रिश्ते को बेहतर आप बना पाएंगे। विदेशी माध्यमों से यहाँ पर लाभ होता दिख रहा है। अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार आपका है तो आपको जबरदस्त प्रॉफिट होने वाली है। अगर आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इस सिलसिले में इस समय आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। कुछ आपका हेल्थ इस दौरान बढ़िया रहने वाला है। आपकी पर्सनैलिटी ओवरऑल जो लुक है ये भी आपका इंप्रूव होगा, आप और ज्यादा अट्रैक्टिव दिखने वाले हैं, समाज में आपको अच्छा मान सम्मान मिलेगा। जीवन साथी पर आप खर्च करने वाले हैं दिल खोलकर, और ये खर्चा आपको सेटिस्फैक्शन देने वाला है, खुशियां देने वाला है, क्योंकि इससे आपके जीवन साथी के चेहरे पर मुस्कान आएगी और इसी मुस्कान के लिए तो आप जीते हैं। उपाय क्या करना चाहिए आपको इस पूरे गोचर के और शुभ फल लेने के लिए? तो कुबेर मंत्र का जाप कीजिए। कुबेर धन के देवता हैं, कुबेर धन बरसाएंगे आप पर। अगली राशि धनु, आपकी राशि से छठे भाव में शुक्र का ये गोचर हो रहा है, जो अपनी ही राशि में हो रहा है। शुक्र आपके छठे भाव के साथ साथ आपके ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। शुक्र का गोचर आपके लिए बहुत ज्यादा अनुकूल नहीं कहूंगी मैं, क्योंकि इस दौरान आपको थोड़ी शारीरिक परेशानियां हो सकती हैं। स्वास्थ्य पीड़ित होने की से बीमारियां आ जाएंगी और इस वजह से आपकी आमदनी में थोड़ी सी गिरावट भी संभव है, यानी कि खर्चे हॉस्पिटल की तरफ बढ़ जाएंगे। आमदनी कम होगी, इस वजह से आर्थिक स्थिति आप थोड़ा सा कमजोर महसूस करने वाले हैं। आपकी जेब पर यह बोझ बढ़ता दिख रहा है। इस समय में आपके विरोधी भी मजबूती से खड़े दिखेंगे। आपकी छवि को बिगाड़ने की ये कोशिश होगी, इसलिए आपको थोड़ा सा सावधान भी रहना चाहिए। वाद विवाद में किसी तरीके का व्यर्थ समय मत गंवाइएगा, क्योंकि इससे आपको कोई लाभ नहीं होगा बल्कि हानि ही होगी। आपके अगल बगल जो महिलाएं रहती हैं उनका आपको सम्मान करना है, क्योंकि शुक्र का गोचर अगर आपको अनुकूल बनाना है तो आपको महिलाओं का सम्मान करना होगा। वाद विवाद इनसे कतई मत करिएगा। इसके अलावा अपनी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए आपको पुरजोर मेहनत करनी पड़ेगी और प्रतियोगी परीक्षाओं के क्षेत्र में भी ये गोचर आपको ज्यादा मेहनत करवाना चाहता है। जल या जल से होने वाली बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। उपाय क्या है आपके लिए? तो शुक्रवार के दिन चीनी और चावल दान कीजिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि आपकी राशि के लिए शुक्र का ये गोचर खास होगा, क्योंकि ये आपके लिए योग कारक ग्रह होता है। अपने गोचर की इस अवधि में शुक्र आपके पंचम भाव में प्रवेश करेंगे, जो कि बहुत अनुकूल स्थान है, और शुक्र अपनी ही राशि में होने से काफी मजबूत भी रहेंगे। इस गोचर के प्रभाव से आपकी आमदनी बढ़ेगी, आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, आपको शिक्षा में अच्छे नतीजे मिलने वाले हैं और आप जीवन पथ पर उन्नति करते हुए दिखेंगे। आपके प्रेम संबंधों में खुशी भरे पल भी आएंगे।
आप अपने प्रियतम से मन की बात भी कर लेंगे और आपके बीच अंतरंग संबंधों में बढ़ोतरी होने वाली है। आपका प्यार परवान चढ़ने वाला है। शिक्षा के क्षेत्र में आपको अभूतपूर्व नतीजे मिलेंगे और ये आपको उपलब्धियां भी दिलवा सकता है। इसके अलावा आपकी गणना विद्वानों में भी हो सकती है। यदि आप मैरिड हैं तो आपकी संतान के लिए समय अनुकूल रहेगा। कुछ लोगों को इस समय में संतान भी प्राप्ति हो सकती है, कुछ लोगों को संतान सुख मिल सकता है। इस समय में आपको अपनी नौकरी में कुछ बदलाव करने का भी विचार करना चाहिए। जो लोग नौकरी छोड़ चुके हैं या जिनकी नौकरी चली गई है उन्हें इस समय नई नौकरी मिल जाएगी। व्यापार के लिए समय बहुत फायदेमंद रहने वाला है। उपाय क्या करना चाहिए आपको? उत्तम क्वालिटी का ओपल धारण करना चाहिए। ये आपको AstroSage Shop में भी मिल जाएगी। देखिए, जब भी रत्न पहने उसकी क्वालिटी बढ़िया रहे, नहीं तो मत पहनिए। अगली राशि कुंभ राशि। शुक्र ग्रह का ये गोचर आपके जीवन में सुख और शांति लेकर आने वाला है। कई तरह की सुख आपके लिए लेने वा, लेकर आने वाला है। आपके चतुर्थ भाव में प्रवेश करेगा और ये उनका अपना भाव होता है, यानी कि शुक्र का भाव होता है। शुक्र वृषभ राशि यहाँ पर होती है और इसके अलावा अपने भाग्य स्थान यानी कि नवम भाव का स्वामी भी यहाँ पर शुक्र होता है और इस वजह से भाग्य में बढ़ोतरी होगी, भाग्य में प्रबलता आएगी और कोई खूबसूरत मकान आप बना सकते हैं, कोई बढ़िया वाहन आप खरीद सकते हैं। यदि आपके पास पहले से ही घर है तो आप इसकी साज सजावट या आंतरिक सज्जा पर भी धन खर्च कर सकते हैं। इस समय में परिवार में आनंद और उत्साह रहेगा। कोई अच्छा फंक्शन हो सकता है जिसमें अतिथियों का आगमन होगा, परिवार में हर्षोल्लास हो सकता है। आपकी माताजी खुश रहने वाली हैं, सुखमय स्थिति में रहने वाली हैं। इस गोचर के अनुकूल प्रभाव में आपके वर्क प्लेस में बेहतर नतीजे मिलेंगे। आप अपने करियर में आगे बढ़ेंगे और आपके काम को मान सम्मान के साथ साथ प्रशंसा भी मिलने वाली है। यदि आपने कोई प्रॉपर्टी में निवेश किया है तो इस समय में आपको उससे लाभ मिल सकता है। जो लोग विदेश गए हुए थे उन्हें इस दौरान घर वापस लौटने की संभावना बनेगी। अपने परिवार में वक्त बिताकर आपको काफी संतुष्टि मिलेगी और सुकून के कारण आपका स्ट्रेस छूमंतर हो जाएगा। उपाय बता देती हूँ आपको, अगर शुक्र का विशेष लाभ चाहिए तो छह मुखी रुद्राक्ष पहनिए। आप कुंभ राशि वालों के लिए फायदेमंद होता है। आखिरी राशि मीन राशि। आपकी राशि के लिए शुक्र ग्रह तीसरे और आठवें भाव का स्वामी है और अपने इस गोचर काल में ये आपके तीसरे भाव में प्रवेश भी करने वाला है। ये गोचर आपके लिए ज्यादा अनुकूलता की तरफ इशारा नहीं कर रहा। एक धनु राशि, एक मीन राशि, इन दो राशियों के लिए शुक्र का ये गोचर उतना ज्यादा अनुकूल नहीं है जितना कि बाकी राशियों के लिए है। थोड़ी सावधानी चाहिए आपको। सावधानी किन क्षेत्रों में? तो स्वास्थ्य के लिहाज से इस अवधि में आपके स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है, बीमार हो सकते हैं आप। इसके अलावा यात्राओं के लिए भी समय बहुत बढ़िया नहीं है। यात्राओं से आपको कोई अच्छा लाभ मिल सकता है और किसी खास व्यक्ति से मिलने का मौका भी मिलेगा। इसके अलावा आपकी आमदनी बढ़ेगी। आपके भाई बहनों को इस दौरान कुछ अच्छा खासा लाभ मिल सकता है जिससे वो प्रसन्न होंगे। आपको मेंटल स्ट्रेस का सामना करना पड़ सकता है और काम में विशेष रूप से अपने साथ काम करने वालों पर ज्यादा डिपेंडेंट भी रहना पड़ेगा। हालांकि ये आपके पक्ष में ही रहेंगे, लेकिन डिपेंडेंसी चूंकि आपको पसंद नहीं, इस वजह से आपको थोड़ा अनईजी लगेगा। हालांकि आगे चल के आपके संबंध अपने कलीग से घनिष्ठ बन जाएंगे और इसका असर आपके काम पर भी अनुकूल तरीके से पड़ेगा। इस काल में आप अपनी किसी हॉबी को आजमाएंगे और कला के क्षेत्र में कुछ नया करने की कोशिश करेंगे और यदि आप ऐसा करते हैं तो वास्तव में आप उसके अच्छे परिणाम पाएंगे, आपका मान भी बढ़ेगा। उपाय क्या करना चाहिए? तो आप किसी मंदिर जाइए शुक्रवार के दिन और वहां श्रृंगार की चीजें चढ़ाइए। इससे मीन राशि के जातकों को बहुत खुशियां मिलती हैं और उनके जीवन में मार्ग सुगम होते जाते हैं। तो आपने जाना कि शुक्र का गोचर वृषभ राशि में आपके लिए कैसा रहने वाला है। इस पूरी जानकारी के साथ मेरा काम खत्म, आपका काम शुरू होता है। क्या काम है आपका जो अब तक आप करते आए हैं? अगर आप नॉन सब्सक्राइबर हैं फौरन चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर सब्सक्राइबर हैं और पांच लोगों को बोलिए चैनल सब्सक्राइब करने को, और अगर ये हो गया है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए पूरे पांच। इसके अलावा अगली नोटिफिकेशन पर आपको वापस लौटना है, क्योंकि मैं भी लौटती हूं आपके भविष्य की जानकारी लेकर। तो ख्याल रखिए अपना और अगली नोटिफिकेशन पर लौटिए जरूर। नमस्कार।